नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti PCS चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, बिहार के आगामी प्रारंभिक परीक्षा को देखते हुए bpsc के हम लोग current affairs की प्रिपरेशन कर रहे हैं और इसके तहत आप जानते हैं प्रत्येक दिन हम क्या करते हैं, 10 टॉपिक से 10 क्वेश्चन लेकर के आपके लिए लाते हैं। तो चलिए आज के इस लेक्चर में पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं और ये जो है प्रश्न हम देखेंगे जैसा हम डेली करते हैं, उसके बाद उसकी व्याख्या को भी हम समझ लेंगे। ये पूरा जो pdf है sanskriti IAS के टेलीग्राम चैनल पर आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहां से ज्वाइन करके आप pdf प्राप्त कर सकते हैं। चलिए पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट कहां स्थापित किया गया है? जैसा कि मैं लगातार बताता रहा हूं कि किसी भी टॉपिक के महत्ता को समझने के लिए आपको करना क्या होता है, आपको पीवाईक्यू देखना होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखिए। दूसरी बात, जो प्रश्न है उसकी भाषा को देखना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि पहले आयोग ने, अगर पीवाईक्यू को एनालिसिस करेंगे तो देखेंगे आयोग ने पिछले समय क्या पूछा है। तो देखिए ऐसे शब्द जहां पर ये पहला आ जाए, प्रथम आ जाए, यानी कि पहली बार कोई काम किया गया हो, आपको देखने को मिलेगा कि बिहार में इस तरह के प्रश्न आते रहे हैं। इसीलिए यहां पर देखिए भारत का ये पहला होगा क्या, तो ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट। इसीलिए यह टॉपिक इंपॉर्टेंट है। कहाँ यहाँ यह स्थापित किया गया है ये तो एक बात है ही, हम ये लोकेशन देखेंगे कि किस जगह पर भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट है। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट क्या है कि इसके इर्द गिर्द की और बातें भी हमें जान लेनी चाहिए। तो चलिए, अप्रैल 2024 में हिमाचल प्रदेश के Nathpa Jhakri hydro power station, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसको आप यहां से एक पॉइंट नोट कर लीजिए। Nathpa Jhakri hydro power station में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट जो है वह स्थापित किया गया है। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके पास यहां से आ गया। दूसरा, इसकी स्थापना सतलुज जल विद्युत निगम द्वारा की जा रही है। इस परियोजना में बनने वाली हरित हाइड्रोजन का उपयोग Nathpa Jhakri hydro power station की उच्च वेग ऑक्सीजन ईंधन की कोटिंग सुविधा में उसकी दहन ईंधन आवश्यकताओं के लिए किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। इसके साथ ही यह 25 किलोवाट क्षमता के ईंधन सेल के जरिए बिजली भी उत्पन्न कर सकेगा। यह परियोजना प्रतिदिन 8 घंटे में 14 किलोग्राम हरित हाइड्रोजन का उत्पादन करेगी।
यह हरित हाइड्रोजन पायलट परियोजना विद्युत क्षेत्र पे हरित हाइड्रोजन उत्पादन की बुनियादी सुविधाओं के विकास में तेजी लाएगी। जो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात किया गया है उसमें भी विस्तार देखा जाएगा। तो ये जितने भी पॉइंट्स हैं आपको ध्यान में रहना चाहिए, क्योंकि कहीं से भी प्रश्न बनाया जा सकता है। अब इस प्रश्न का, जैसा कि आपने प्रश्न यहाँ देखा, पूछा गया था किस राज्य में, लोकेशन पूछा गया था, तो वह हमने देख लिया कि हिमाचल प्रदेश है। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं प्रश्न दो पर। ये टॉपिक दूसरा भी होने वाला है। चर्चा में रहा विझिंजम पोर्ट भारत के कौन से राज्य में स्थित है? यहां भी आपसे लोकेशन पूछा गया है, पोर्ट का हवाला दिया गया है। अब देखिए जाहिर सी बात है, अगर पोर्ट होता है तो वैसे ही राज्य होंगे विकल्प में, कोशिश किया जाएगा आयोग के द्वारा विकल्प देने का जो तटीय राज्य होंगे, क्योंकि बंदरगाह वहीं बन सकता है। अब देखिए तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल और गुजरात, ये सभी भारत के जो हैं तटीय राज्य हैं। यहाँ पर तमिलनाडु की स्थिति अगर आप देखेंगे तो तमिलनाडु जो है भारत के सबसे दक्षिण में आपको देखने को मिल जाएगा और पूर्वी घाट से भी सटा हुआ आपको ये मिलेगा। इसके अलावा चाहे महाराष्ट्र देखिए, केरल देखिए, गुजरात देखिए, ये तीनों स्टेट जो है वह भारत के पश्चिमी घाट में आपको देखने को मिल जाएगा। ज्योग्राफी आपने पढ़ा होगा, इंडिया के मैप को ध्यान में रखिए, आप ये बात समझ पाएंगे। लेकिन मान लीजिए इसमें कोई ऐसा विकल्प होता जैसे कि बिहार एक विकल्प दे देता, तो आपको उस विकल्प पर सोचने की आवश्यकता ही नहीं था। मैं ये बता रहा हूं कि कैसे प्रश्न को आसान करते हैं, ठीक है। इसमें तो हमने ऐसा रखा है कि ताकि आपको सहूलियत हो, लेकिन एग्जाम में इतना आसान आपके लिए देगा नहीं। यह विकल्प में हो सकता है एक जगह आपको दे दे उत्तर प्रदेश, एक दे दे मध्य प्रदेश या बिहार दे दे, तो इस तरह का विकल्प आया तो बिना कुछ सोचे समझे ऐसा स्टेट जो कि लैंडलॉक स्टेट है आप उसको विकल्प से बाहर कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर पोर्ट पूछा गया है तो यहाँ पर स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा आपको, प्रेजेंस ऑफ माइंड लगाना पड़ेगा कि वही राज्य विकल्प पे होना चाहिए जो तटीय राज्य है। फिलहाल यहाँ हमने चारों विकल्प आपके सुविधा के लिए तटीय राज्य दे दिया है। देखिए अप्रैल 2024 में केंद्र सरकार ने केरल के विझिंजम पोर्ट को ट्रांसशिपमेंट पोर्ट के रूप में संचालित करने की अनुमति प्रदान कर दी है। तो एक पॉइंट आपके लिए यह इंपॉर्टेंट हो गया। यह भारत का पहला, ध्यान देना है, फिर से यह शब्द आया है, भारत का पहला पूर्ण विकसित गहरे पानी का ट्रांसशिपमेंट पोर्ट होगा। Adani ports and special economic zone limited द्वारा इसे भारत के पहले मेगा ट्रांसशिपमेंट कंटेनर टर्मिनल के रूप में विकसित किया जा रहा है। तो ये मामला आपको यहां पर समझ में आ गया। अब जैसा हमने कहा कि ट्रांसशिपमेंट पोर्ट, तो ये क्या होता है इसके विषय में समझ लीजिए। देखिए ये एक ऐसा पारगमन केंद्र होता है जहां माल को उसके अंतिम स्थान तक पहुंचाने के लिए एक जहाज से कई छोटे जहाजों में स्थानांतरित किया जाता है। मान लीजिए कि एक बड़ा सा यहाँ पर जहाज आया, तो यहाँ पर जितने माल जो है लोड है तो छोटे-छोटे जहाजों में इसे फिर यहाँ पर लिया जाएगा और फिर वहां पर स्थानांतरित कर दिया जाएगा। ये मामला समझ में आ गया। सिंगापुर, संघाई, बुसान, हांगकांग दुनिया के सबसे बड़े ट्रांसशिपमेंट बंदरगाहों में से एक है। ठीक है, अब यहां आपसे सिर्फ लोकेशन पूछा गया था कि किस राज्य में, तो कौन सा राज्य यहां पर होगा? केरल। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो गया? केरल हो गया। लेकिन यहां पर मैंने बताया कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सबको ध्यान में रखना है, कहीं से भी प्रश्न बन सकता है, तो आपके ध्यान में ये सब चीजें होनी चाहिए। चलिए अब तीसरे प्रश्न पे चलते हैं। अप्रैल 2024 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी की बात की जा रही है, पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को ब्रांड एम्बेसडर के लिए नामित किया गया था? चार विकल्प यहां पर आपको दिया गया है, महेंद्र सिंह धोनी, वीरेंद्र सहवाग, सचिन तेंदुलकर, युवराज सिंह। आप जो क्रिकेट के प्रेमी हैं वो आप जानते होंगे कि युवराज सिंह का नाम जो है इसमें नामित किया गया था। आपने देखा भी होगा जब भी क्रिकेट मैच होता था किसी भी कंट्री का तो युवराज सिंह जो है ट्रॉफी लेकर के आगे जाया करते थे, आपने अगर मैच देखा होगा। चलिए इसका डिटेल्स देख लेते हैं। अप्रैल 2024 में जो टी ट्वेंटी पुरुष वर्ल्ड कप हुआ उसमें भारत के पूर्व क्रिकेटर युवराज सिंह को जो है आईसीसी ने नौवें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया था, आपने ये देखा भी होगा। यहाँ पर कुछ विशेष जानकारी है, देखिए ये जो है पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि कनाडा, युगांडा और संयुक्त राज्य अमेरिका की टीम पहली बार जो है टी ट्वेंटी विश्व कप में शामिल हुई थी। तो जवाब आपके पास यहाँ पर क्या है, तीन का डी हो गया, युवराज सिंह। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, चौथे प्रश्न के तरफ चलते हैं। समाचारों में रहा सिंह खीहलंग उत्सव किस राज्य से संबंधित है? बिहार, छत्तीसगढ़, मेघालय या फिर मणिपुर? तो यहां पर देखिए सबसे पहले विस्तार से इसको समझते हैं कि अप्रैल 2024 में भारत के पूर्वोत्तर राज्य मेघालय में चौंतीसवां सिंह खीलंग उत्सव मनाया गया था। ठीक है, तो एक जवाब जो आपको ढूंढना था वह यहां से आ गया मेघालय। नॉर्थ ईस्ट में जो सेवन सिस्टर्स है उसमें से एक स्टेट ये पर जाता है। यह उत्सव खासी समुदाय, ठीक है, तो यहाँ पर खासी समुदाय को लेकर के बात किया गया है, आस्था रखने वाले अनुयायियों के लिए एक एकीकृत यह मंच प्रदान करता है। इस त्योहार में मोनोलिथ का प्रतीकात्मक आदान प्रदान किया जाता है, जो खासी समुदाय के बीच स्थायी एकता की भावना का ये प्रतीक भी माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? सी, मेघालय को लेकर के यहाँ पर बातें की गई है। ठीक है, और इसके विषय में जो थोड़ी सी जानकारी दी गई है, खास करके खासी समुदाय, यह आपको ध्यान में रहना चाहिए क्योंकि यहां से भी प्रश्न बन सकता है। चलिए पांचवें टॉपिक पर चलते हैं। छठे अंतर्राष्ट्रीय आपदा रोधी अवसंरचना सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? ध्यान देना है, आपदा रोधी अवसंरचना सम्मेलन, और पूछा जा रहा है कि आयोजन कहाँ, यह आपसे जो है एक चीज पूछा गया है, इसका लोकेशन। चार विकल्प दिया गया है यहाँ पर, देखिए ये चारों विकल्प जो है पटना, जयपुर, गोवा और दिल्ली। ठीक है, इसके विषय में सबसे पहले थोड़े विस्तार से समझते हैं, क्योंकि यूपीएससी के तर्ज पर अब bpsc का पैटर्न हो गया। आप ध्यान में देखते होंगे पिछले दो साल का कम से कम आप क्वेश्चन पेपर का अगर आप देखेंगे सही से तो उसमें आप ये देख पाएंगे। तो इस लिहाज से आपको थोड़े से अलग पॉइंट भी जानने चाहिए, टॉपिक में क्या पूछा गया उससे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छठे अंतर्राष्ट्रीय आपदा रोधी अवसंरचना सम्मेलन को संबोधित किया था। इस सम्मेलन की थीम अधिक लचीले कल के लिए आज निवेश करें। ध्यान देना है, थीम बहुत जरूरी है जानना, ठीक है, यह आपको ध्यान में रखना है। अधिक लचीले कल के लिए आज निवेश करें। मामला समझ में आ गया। उसके बाद इस सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया, किया गया था? दिल्ली में। अगर ध्यान ना रहे तो ध्यान रखना है कि देश की राजधानी जहां है वहीं पर इसका आयोजन किया गया था, 24 से 25 अप्रैल 2024 में। इसका उद्देश्य क्या था? ऐसी लचीली बुनियादी ढांचे का निर्माण करना जो आपदा और जलवायु परिवर्तन जब हो तो उस तरह की स्थिति का सामना कर सके। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आजकल जो है क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग के वजह से, तो उसके लिए पहले से ही एक तैयारी की गई है इन सब चीजों को देखने के लिए। अंतर्राष्ट्रीय आपदा रोधी अवसंरचना सम्मेलन की शुरुआत वर्ष 2019 में हुआ, तो 19 में और 24 में, इसीलिए यहाँ पर कौन सा है? छठे अंतर्राष्ट्रीय आपदा रोधी अवसंरचना सम्मेलन। मामला समझ में आ गया। वर्तमान में यह उनतालीस देशों और सात संगठनों का क्या है, एक वैश्विक गठबंधन है। यह पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसमें उनतालीस देश हैं और सात संगठन भी इसमें शामिल हैं, तो यह आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब यहां पर इसका जवाब, जैसा कि मैंने पहले कहा कि नहीं ध्यान में रखना है तो याद नहीं रहेगा, तो दिल्ली जो देश की राजधानी है, तो पांचवें प्रश्न का सही जवाब डी हो गया। अब छठे टॉपिक पर चलते हैं। हाल ही में नोवाक जोकोविच को Laureus sportsman of the year का पुरस्कार प्रदान किया गया, ये कौन से खेल से संबंधित हैं? इस तरह के प्रश्न जो है आते रहता है और पीसीएस में अगर आप देखेंगे तो पीसीएस का इस तरह के टॉपिक जो होता है वो फेवरेट टॉपिक होता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या है, ठीक है, इसके विस्तार से इसको देखते हैं। स्पेन के मैड्रिड में 22 अप्रैल 2024 को 25वीं Laureus world sports award ceremony का आयोजन हुआ था। इसमें नोवाक जोकोविच को Laureus sportsman of the year का पुरस्कार प्रदान किया गया। यह एक प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी है, ठीक है, आपने नोवाक को देखा भी होगा खेलते हुए, टेनिस खेलते हैं ये। नोवाक जोकोविच ने पांचवी बार Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार प्राप्त किया है। इससे पहले किन किन वर्षों में किया था? तो 12 में, 15 में, 16 में और 2019 में यह पुरस्कार ले चुके हैं। अब जो है जो अप्रैल 2024 में पांचवी बार इन्हें मिला है। इस अवार्ड सेरेमनी में स्पेन की फुटबॉल खिलाड़ी एटेना बोनमती को world sports women of the year का पुरस्कार दिया गया। यह भी आपको ध्यान में रखना है, ये पॉइंट ज्यादा जरूरी हो सकता है क्योंकि यहां पर ध्यान देखना है कि ये फुटबॉल को लेकर के बात किया जा रहा है और ये sports women of the award है, तो यहां से प्रश्न बनने की संभावना ज्यादा है, तो आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। अब चलिए इसका सही जवाब क्या हो गया? टेनिस, डी इसका सही जवाब हो गया छठे प्रश्न का। ओके, अब हम चलते हैं सातवें टॉपिक में। हाल ही में भारत की राष्ट्रपति द्वारा प्रसिद्ध गायिका रेजवाना चौधरी को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये किस देश से संबंधित है? तो आप मुझे बताइए कि क्या कभी आपने रेजवाना चौधरी का कोई संगीत सुना है, कोई गीत इनका सुना है, गाना इनका किस देश से संबंधित है? हमारे पड़ोसी देश एक है, आजकल वहां पर बहुत अफरा तफरी का माहौल है, वहां से संबंधित है। देखिए, अप्रैल 2024 में भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बांग्लादेशी गायिका रेजवाना चौधरी को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पद्मश्री पुरस्कार क्या होता है? तो एक सिविल अवार्ड है भारत में, जैसे कि सबसे सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत का क्या है? भारत रत्न। उसके बाद क्या है? पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और फिर पद्मश्री। तो चौथे नंबर का अगर आप देखेंगे तो ये अवार्ड होता है, इनको जो दिया गया है, ठीक है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इन्हें यह पुरस्कार कला के क्षेत्र में योगदान करने के लिए दिया गया। विभिन्न क्षेत्रों के लोगों को यह पुरस्कार दिया जाता है, कला में दिया जाता है, विज्ञान के लिए दिया जाता है, समाज सेवा के लिए दिया जाता है, व्यवसाय, मेडिकल के लिए दिया जाता है, विभिन्न क्षेत्रों में। तो इनका जो है संगीत का क्षेत्र है, तो इसीलिए गायिका है, तो इसलिए कला के क्षेत्र में। ये रविंद्र संगीत से संबंधित हैं। इन्होंने रविंद्र संगीत पर कई किताबें भी लिखी हैं। ये ढाका में एक संगीत विद्यालय सुरेर धारा चलाती हैं, ठीक है। तो आज क्या करना है, यूट्यूब पे जाना है और ये जो है बांग्लादेशी गायिका रेजवाना चौधरी का कोई गाना सुनकर के आप कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा भी, ठीक है। बहुत बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत अच्छी गायिका इन्हें माना जाता है। तो सातवें प्रश्न का सही जवाब क्या हो गया? सी हो गया। चलिए आठवें प्रश्न पर चलते हैं। चर्चा में रहा खोंगजोम दिवस कौन से राज्य से संबंधित है? यहाँ पर आपसे राज्य के विषय में पूछा गया है। हम राज्य की स्थिति तो देखेंगे ही, लेकिन इस टॉपिक के विषय में थोड़ा और विस्तार से समझते हैं। 23 अप्रैल 2024 को मणिपुर राज्य में खोंगजोम दिवस मनाया गया था। कहां पर? मणिपुर। तो ये ध्यान में रखना है। इसे वर्ष इक्यानवे में खोंगजोम युद्ध में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाले सैनिकों की याद में प्रतिवर्ष 23 अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, इसका उद्देश्य क्या है, ये पॉइंट में बताया गया है, इसको जरूर ध्यान में रखिएगा। एक स्टेटमेंट बनाया जा सकता है। खोंगजोम युद्ध स्मारक मणिपुर के थौबल जिले के खेम्बा चिंग में स्थित है। यह लोकेशन ध्यान रखिएगा क्योंकि पीसीएस है, थोड़ा सा अंदर पहुंच के आपसे फैक्ट ज्यादा पूछा जा सकता है, तो आपके पास यह जानकारी रहे। तो आठवें प्रश्न का सही जवाब क्या हो गया? डी, मणिपुर हो गया। चलिए अब चलते हैं नौवें टॉपिक के तरफ, नौवें प्रश्न के साथ। हाल ही में किस देश में पहली बार हिंदी भाषा में रेडियो प्रसारण शुरू किया गया है? ठीक है, आपने यहां पर चार विकल्प देखा भी है और ये गल्फ से जुड़ा हुआ एक कंट्री है। तो चलिए इसके विषय में थोड़ा देखते हैं। अप्रैल 2024 में कुवैत ने पहली बार हिंदी भाषा में रेडियो प्रसारण शुरू किया है। कुवैत को लेकर के यह बातें की गई है। कुवैत को लेकर के ये बातें इसलिए भी किया गया है कि देखिए कुवैत में या पूरे जो गल्फ कंट्री में आप देखेंगे तो इंडियन डायस्पोरा बहुत अधिक है। भारतीय लोग जो हैं वहां पर काम करने के लिए जाते हैं, तो जाहिर सी बात है हिंदी भाषा का प्रभाव बहुत है। इतना कि सऊदी अरेबिया वगैरह में आप जाएंगे तो आपको इंडियन नहीं कह करके बल्कि हिंदी कह करके आपको बुलाया जाएगा। जैसे मान लीजिए यूएसए में कोई जाता है तो कहेंगे ना कि ये इंडियन है, वहां का व्यक्ति कहेगा। तो सऊदी अरबिया में वहां के जो शेख होते हैं वह हिंदी कह के बुलाते हैं कि हिंदी है, यानी कि भारत से है। भारतीय दूतावास के अनुसार कुवैती रेडियो द्वारा हिंदी प्रसारण से सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा मिलेगा। क्या होता है ये? अगर देखेंगे इंटरनेशनल रिलेशन की भाषा में तो इस तरह की चीजों को क्या कहा जाता है? सॉफ्ट पावर, है ना, ये सॉफ्ट पावर माना जाता है। एक देश के दूसरे देश के व्यक्ति के साथ यह आप कहेंगे पीपल टू पीपल कनेक्शन होता है। कुवैत में लगभग 9 लाख भारतीय रहते हैं, तो भारतीयों की तादाद देखिए बहुत ज्यादा है। भारतीय समुदाय कुवैत में सबसे बड़ा प्रवासी समुदाय माना जाता है। तो इसका सही जवाब क्या हो गया? ए हो गया, कुवैत। ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है, पहली बार यहां लिखा हुआ है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए अब दसवें टॉपिक के तरफ चलते हैं और दसवां टॉपिक जो है आज का हमारा, आज के इस लेक्चर का अंतिम टॉपिक भी है। हाल ही में पहला अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहला ये बताया गया अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन को लेकर के बातें किया गया है। हमारे एक पड़ोसी देश में इसका आयोजन किया गया था और इसका जो थीम रखा गया है, इसका जो उद्देश्य रखा गया है, वह कह सकते हैं समाज के जो वंचित समुदाय हैं, जो हाशिए पे हैं, उनको मुख्यधारा में शामिल करने के लिए सामाजिक न्याय को और पुष्ट करने के लिए किया गया। जरा इसको विस्तार से देखते हैं। 20 अप्रैल 2024 को पहला अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन नेपाल में आयोजित किया गया। देखिए जवाब आपको मिल गया है नेपाल, ठीक है। लेकिन यहां पर अगर मान लेते हैं कि अगर मान लेते हैं कि लोकेशन आपसे पूछा जाए तो आपको ध्यान में रहेगा तभी बता पाएंगे, लेकिन अब तो स्टेटमेंट दो तीन दे करके bpsc पूछ रही है, इसका थीम आपसे पूछ लिया जाए कि इसका थीम क्या था, तो शब्द पे ध्यान दीजिए, अंतरराष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन, ये जो शब्द है ना इंद्रधनुष, यह अपने आप में महत्वपूर्ण है। सात रंग होता है इंद्रधनुष में, है ना, इसीलिए तो इंद्रधनुष कहते हैं। अब क्यों ऐसा कह रहा हूं ये आपके एक्सप्लेनेशन में आपको मिल जाएगा। जरा देखते हैं। इसका आयोजन नेपाल पर्यटन बोर्ड के सहयोग से एक गैर सरकारी संगठन मयाको पहचान द्वारा किया गया था। तो यहां पर ध्यान रखना है नेपाल पर्यटन बोर्ड और मायाको पहचान शब्द आपको ध्यान में रखना है। इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या है, तो नेपाल को अब LGBTI मतलब समझते हैं, एल फोर हो गया लेस्बियन हो गया, यहाँ पर जी फोर गे हो गया, बी फोर बाइसेक्सुअल हो गया, टी फोर ट्रांसजेंडर हो गया और आई फोर जो है इंटरसेक्स हो गया। इस समुदाय के लिए इसमें और भी होते हैं, ए जोड़ सकते हैं, क्यू जोड़ सकते हैं और ये आगे प्लस फिर लग जाता है, बहुत तरह के समुदाय इसमें होते हैं। इसीलिए अब देखा आपने इंद्रधनु सात रंग यहां से आकर के ये शब्द जो है जुड़ता है। इसका जब भी प्रदर्शन वगैरह होता होगा, आप अखबारों में समाचार चैनल पर देखते होंगे तो आप इस तरह के कलर को देखते होंगे, ये लोग फ्लैग लेके चलते हैं, ठीक है। तो इन्हें जो है इनकी आवाज को समझने के लिए, इनकी फीलिंग को समझने के लिए दुनिया भर में इस तरह के कार्यक्रम कराए जाते हैं। तो नेपाल में इसका सम्मेलन हुआ था, इस समुदाय के लिए सुरक्षित और सम्मानजनक गंतव्य के रूप में पेश करना था। तो यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में रखना है। इस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में नेपाल कौन कौन देश शामिल था? तो नेपाल तो इसकी मेजबानी ही करता हुआ यहाँ पर था। मेहमान के रूप में देखेंगे तो नेपाल के बाद भारत, श्रीलंका, जर्मनी, स्पेन और अमेरिका के LGBTI लोगों, विभिन्न गैर सरकारी संगठनों, कार्यकर्ताओं और लेखकों ने भाग लिया था। तो इसके विषय में ठीक से आपको ध्यान में रखना है। भारत का पड़ोसी देश है और बिहार के लोकेशन से देखेंगे तो नेपाल का जो है वह बिहार पड़ोसी जगह पर जाता है। बिहार के उत्तरी सीमा आप अगर आप देखेंगे तो वहां नेपाल से सीमा साझा करता है। इसीलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। दसवें प्रश्न का सही जवाब क्या हो गया? डी, यानी कि नेपाल। चलिए अब यहाँ पर आज का लेक्चर जो है टॉपिक वाला खत्म हो जाता है। एक प्रश्न जो आप लोगों को देकर के जाता हूं उसे जरा देखते हैं। निम्नलिखित में से बिहार का राज्य पुष्प है कमल, गेंदा, गुलाब या रोहिड़ा। तो ये चार में से कोई एक विकल्प सही होगा। जो भी विकल्प आपको सही लगे उसका चयन करके कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। आपको हमारा ये लेक्चर कैसा लगता है ये भी हमें बताइए। यदि अभी तक आपने sanskriti PCS चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया।